देविय आभासे सुसज्जित इस पवित्र कारकम में हमारे साथ मंच पर उपस्तित सभी वरिष्ट महानुभाव इस पावन पवित्र भूमी पर पहुँचे हुए सभी सद्धालुगन आप सबको आदर पूर्वग मेरा नमस्कार आज सभी मठों सभी बारा जोति लिंगों अनेक शिवाले अनेक शक्ति धाम अनेक तिर्थ खेत्रों पर देश के घणमान्य महापुरुष पुझ्य संतगन पुझ्य संकराचारिय परंपरा से जुड़े हुए सभी वरिष्टस रशी मनिशी और अनेक स्रद्धालु भी देश के हर कौने में आज केदावनात की इस पवित्र भूमी के साथ इस पवित्र माहोल के साथ ससरीर नहीं लेकिन आत्मिक रूप से वर्चुल माद्यम से टेकनलोजी की मदद से वो वहां से हमें आशिरवाद दे रहे हैं आप सभी आदी संकराचारे जी की समाधी की पुनस्थापना के साक्षी बन रहे हैं ये भारत की आध्यात्मिक समृत्ती और व्यापकता का बहुत अलोकिक दर्श्य है हमारा देश तो इतना विशाल है इतनी महान रशी परंपरा है एक से बढ़कर एक तपस्वी आज भी भारत के हर कौने में आध्यात्मिक चेतना को जगाते रहते हैं ऐसे अनेक संतगण आध्येश के हर कौने में और यहां परी हमारे साथ जुड़े हुए हैं लेकिन संबोधन में अगर मैं सिर्फ उनका नाम लेक करना चाहूं तो भी शायद एक सप्ता कम पड़ जाएगा और अगर एकाद नाम छूट गया तो तो शायद मैं जीवन भर किसी पाप के बोज में दब जाऊंगा मेरी इच्छा होते हुए भी मैं इसमय सभी का नामों लेक नहीं कर पा रहा हूं लेकिन मैं उन सब को आधर पुर्वक प्रणाम करता हूं वे जहां से इस कारकम में जुड़े हैं उनके आशिरवाद हमारी बहुत बड़ी शक्ति हैं अनेक पवित्र कार्य करने के लिए उनके आशिरवाद हमें एक शक्ति देंगे ये मेरा पूरा भरोसा है हमारे यहां कहा जाता है आवा हनम न जाना मी न जाना मी विसर जनम पूज़ाम चैविना जाना मी छमस्वत परमेश्वरम इसलिए मैं रदय से ऐसे सभी व्यक्तियों से माफि मांगते हुए इस पुन्य अवसर पर देश के कोने कोने से जुड़े संक्राचारिय, रिशिगण, महान संत परंप्रा के सभी अन्यवाई और आप सब को यही से प्रणाम करके मैं आपका आशिरवाद मांगता हूँ साथियों हमारी उपनिशदों में आदी संक्राचारी जी की रचनाओं में कई जगह नेती नेती जब भी देखो नेती नेती एक ऐसा भाव विश्व नेती नेती कहकर एक भाव विश्व का विस्तान दिया गया है रामचरीत मानस को भी अगर हम देखें तो उसमें भी इस बात को दोहराया गया है अलग तरीके से कहा गया है रामचरीत मानस में कहा गया है कि अभिगत अकथ अपार अभिगत अकथ अपार नेती नेती नित निगम कहा अरखात कुछ अनुभव इतने अलोकिक इतने अनंत होते हैं कि उन्हें शब्दों से व्यक्त नहीं किया जा सकता बाबा केदार नात की सरन में आकर जब भी आता हूं यहां के कन कन से चुड़ जाता हूं यहां की हवाएं कि हमाले की चोटिया यह बाबा केदार का सानित्य न जाने कैसी अनुभुती की तरफ फीच के लिए चला जाता है जिसके लिए मेरे पास शब्द है ही नहीं है दिपावली के पवित्र पर्व पर कल मैं सीमा पर अपने सहिनिकों के साथ था और याद तो यह सहिनिकों की भूमी पर हूं मैंने त्योहारों की खुश्यं मेरे देश के जवान बीर सहिनिकों के साथ बाटी देश वाश्यों का प्रेम का संदेश देश वाश्यों के उनके प्रतिस्रद्धा देश वाश्यों के उनके आशिरवाद एक सो तीस करोड आशिरवाद लेकर के मैं कल्टसेना के जवानों के बीच गया था और आज मुझे गोवर्धन पूजा के दीन और गुजरात के लोगों के लिए तो आज नया वर्ष है गोवर्धन पूजा के दीन केदार नाजी में दर्शन पूजन करने का मुझे सववागे मिला है बाबा केदार के दर्शन के साथ ही अभी मैंने आदी संकराचारी जी की समाधिस्तान वहां कुछ पल बते मैंने बिताए ते एक दिब्य अनुभूती का वो पल था सामने बैठते ही लग रहा था कि आदी शंकर के आँखों से वो तेज बुंज वो प्रकाश बुंज प्रवाईत हो रहा है जो भव्य भारत का विश्वास जगा रहा है संक्राश्यार जी की समाधि एक बार फीर और अधिक दिव्य अस्वरूप के साथ हम सब के बीश है इसके साथ ही सरस्वती तट पर घाट का निर्मान भी हो चुका है और मन्दा किनी पर बने पूल से गरूर चट्टी उस मार को भी सुगम कर दिया गया है और गरूर चट्टी का तो मेरा विश्यद नाता भी रहा है यहां एक दो लोग हैं पुराने जो पहचान जाते हैं मैंने जापके दर्शन किये मुझे अच्छा लगा साथू तो चलता भला यानि पुराने लोग तो चले गए हैं कुछ लोग इस्थान को छोड़ के चले गए हैं कुछ लोग इस धरा को छोड़ करके चले गए अब मनला किनी के खिनारे बाड से सुरक्षा के लिए जिस दिवार का निर्मान किया गया है इसे सरधानों की आत्रा अब और सुरक्षित होगी तीर्थ पूरी वहत्यों के लिए नए बने आवासों से उन्हें हर मौसम में सुविदा होगी भगवान के दारनात की सेवा उनके लिए अब कुछ सरल होगी कुछ आसान होगी और मैंने तो पहले देखा है कभी प्रकृतिक आपद आ जाती थी तो यात्री यहां फस जाते थे तो इन पूरोहितों की घरों में ही एक-एक कमड़े में इतने लोग अपना समय बिताते थे और मैं देखता था था कि हमारे पूरोहित खुद बाहर ठंड में ठीठूरते थे लेकिन अपनी जो यजमान आते थे जो अपने उनकी चिंता करते थे मैंने यह सब देखा हुआ ह उनके भक्ति भाव को मैंने देखा हुआ है अब उन मुसीबतां से उनको मुक्ति मिलने वाली है साथियों आज यहां यात्री सेवाओं और सुविधाओं से जुड़ी कई योजनाओं का सिलान्याज भी हुआ है परियत्रक सुविधा केंद्र का निर्माण हो यात्रियों की और इस इलाके के लोगों की सुविधा के लिए आधुनिक अस्पताल हो सारी सुविधाओं वाला अस्पताल हो रेंशेंटर हो यह सभी सुविधा स्रधालों की सेवा का माद्यम बनेगी उनके तिर्थाटन को अब कस्ट से मुक्त केदार से युक्त जैब होले के चन्रों में लीन होने का यात्रियों के एक सुखत अनुभव होगा साथियों बरसों पहले पुक्सान यहां हुआ था वो अकल्पनिय था मैं मुख्यमंत्री तो गुजरात का था लेकिन मैं अपने आपको रोक नहीं पाया था मैं यहां दोड़ा चलाया था मैंने अपनी आँखों से उस तबाही को देखा था उस दर्द को देखा था जो लोग यहां आते थे वो सोते थे कि क्या अब यह हमारा केदार धाम यह हमारा केदार पुरी फिर से उठ खड़ा होगा क्या लेकिन मेरे भीतर की आवाज कह रही थी यह पहले से अधीक आन बान शान के साथ खड़ा होगा और यह मेरा विश्वास बाबा केदार के कारण था आदी संकर की साधना के कारण था रुश्यों मुनियों की तपस्यां के कारण था लेकिन साथ साथ कच के भुकम के बाद कच को खड़ा करने का मेरे पास अनुभव भी था अर इसलिए मेरा विश्वास था और आज वो विश्वास अपनी आँखों से साकार हुआ देखना इससे बड़ा जीवन का क्या संतोष हो सकता है मैं इसे अपना सवभा के मानता हूँ कि बाबा के दार ने संतों के अंसिरवाद ने इस पवितर धर्ती ने जिस मिट्टी ने जिसकी हवाओं ने कभी मुझे पाला पोसा था उसकी सेवा करने का सवभाग्य मिलना इससे बड़ा जीवन का पुन्य क्या होता है इस आधी भूमी पर सास्वत के साथ आधुलिक्ता का ये मेल विकास के ये काम भगवान संकर की सहज कुर्पा का ही परनाम है ये इश्वर नहीं क्रडिट ले सकता इंसान क्रडिट नहीं ले सकता इश्वर कुर्पा ही इसकी हगदार है मैं इस पुनित प्रयासों के लिए उत्राखन सरकार का हमारे उर्जावान नौजवान मुख्यमंत्री धामी जी का और इस कामों की जिम्मेदारी उठाने वाले सभी लोगों का भी आज रदय से धन्यवाद करता हूं जिन्होंने एडी चोटी का जोर लगा करके इस सपनों को पूरा किया है मुझे पता है यहां बर्फबारी के बीच भी किस तरह याने पुरा साल भर काम करना मुश्किल है यहां बहुत कम समय मिलता है लेकिन बर्फबारी के बीच भी मेरे हमारे सर्मिक भाई बहन जो पहड़ों के नहीं थे बहार से आये थे वे यह इश्वरिय कार्य मान करके बर्फबर्षा के बीच भी माइनस टेंपरेचर के बीच भी काम छोड़कर के जाते नहीं थे इसके काम करते रहते थे तब जाकर के यह काम हो पाया है मरण मनिहा लगा रहता था तो मैं बीच भी दोन की मदद से टेक्निलोजी की मदद से मेरे जब्तर से यहां का पूरा मैं यह एक प्रकार से वर्चुल याता करता था लगातार मैं उसकी बारिक्यों के देखता सा काम कितना पहुंचा महने पर पहले कहां थे इस महने कहां पहुंचे लगातार देखता था मैं केदान रात बंदिर के सभी रावल और सभी पुजारियों का भी आज विशे इस रुप से आभाट प्रकरतना चाहता हूं क्योंकि उनके सकानात पक रवये के कारण उनके सकानात पक प्रयासों के कारण और उन्होंने परंप्राओं का जो महरा मारदर्शन करते रहे उसके कारण हम इसको इस परानी विरासत को भी बचा पाए और आधुलिता भी ले पाए और इसके लिए मैं पुजारियों का रावल ब्यक्तर करता है आदी संक्राचारिय जी के विशे में हमारे विद्वानों ने कहा है संक्राचारिय की जलिये हर विद्वान ने कहा है शंकरो शंकरह शाक्षाद अरफात आचारिय संकर शाक्षाद भगवान संकर का ही श्वरूप थे यह महिमा यह देवत्व आप उनके जीवन के हर चन हम अनभव कर सकते हैं उसकी तरफ ज़रा नजर करें तो शारी प्रूतिया सामने आ जाती है चोटी से उम्र में बालक उम्र में अध्भूत बोध बाल उम्र से ही सास्त्रों का ज्ञान का विज्ञान का निरंतर चिंतन और जिस उम्र में एक साधारन मानवी साधारन रूप से संसार की बातों को थोड़ा देखना समझना शुरू करता है थोड़ी जागरूति का प्रारम होता है उस हुमर में उस हुमर में वो वेदान्त की गहराई को उसके गुढ़ारत को सांगो पांग विवोईचन उसकी व्याख्या अभीरत प्रुप से क्या करते थे यह यह संकर के भीतर साक्षात संकरत्व का जागरन के सिवा कुछ नहीं हो सकता है यह संकरत्व का जागरन था यहां संस्क्रीत और वेदों के बड़े-बड़े पंडीत यहां भी बैठे हैं और वर्चुली भी हमारे साथ जुड़े हैं आप जानते हैं कि संकर का संस्कृत में अर्थ बड़ा सरल है कि शंकर का अर्थ संस्कृत में होता है संकरोती सहशंकर है यानि जो कल्यान करे वही शंकर है इस कल्यान को भी आचार्य संकर ने प्रत्यक्ष्य प्रमानित कर दिया था उनका पूरा जीवन जितना असाधरन था उतना ही वो जनसाधरन के कल्यान के लिए समर्पित थे भारत और विश्व के कल्यान के लिए अहर नीश अपनी चेतना को समर्पित करते रहते थे जब भारत राग द्वेश के भवर में फस करके अपनी एक जुडता को खो रहा था तब यानि कितना दूर का संत देखते हैं तब संक्राचारी जी ने कहा था नमे द्वेश रागो नमे द्वेश रागो नमे लोबमो मदो नईव मे नईव मात्सर्य भाव अर्थात राग द्वेश लोबमो इर्शा अहम ये सब हमारा स्वभाव नहीं है जब भारत की जाती पंत की सिमाओं से बहार देखे की शंकाओं आशंकाओं को उपर उठने की मानव जात को जुरुत थी तब समाज में चेतना फुकी रादी शंकरें कहां नमे मृत्य शंका नमे जाती बेदह यानि नास विनास की शंकाएं जात पात के भेद से हमारी परंपरा का कोई लेना देना नहीं है हिस्सा नहीं है हम क्या है हमारा दर्शन और विचार क्या है ये बताने के लिए आदी शंकर ने कहा चिदानंद रुप अर्थात आननद स्वरुप्सिव हम ही है जीवत्व से ही सीवत्व है और अद्वेईत का सिध्धान कभी कभी अद्वेईत के सिध्धान को समझाने के लिए बड़े-बड़े ग्रंतों की जरूर पड़ती है मैं तो इतना विद्वान नहीं हूँ मैं तो सरल भाजा में अपनी बात समझता हूँ और मैं इतना ही कहता हूँ जहां द्वेईत नहीं है वही तो अद्वेईत है संकरा चैरेजी ने भारत की चेतना में फिर से प्रान फुके और हमें हमारी आर्थिक परमार्थिक उन्नति का मंत्र दिया उन्होंने कहां ज्ञान भी ही ना देखिए ज्ञान की उपासना क्या महिमा हमारे कितरा महत्व रखता है ज्ञान भी ही नहां सर्वमतेन मुक्तिम न भजती धन्मशतेन यानिगी दूख कष्ट और कठिनाईयों से हमारी मुक्ति का एक ही मार्ग है और वो है ज्ञान भारत की ज्ञान की विज्ञान और दर्शन की जो कावातीत परंपरा है उसे आदि संकराचार जी ने फिर से पुनर जिवित किया चेतना भर दी साथियों एक समय था जब अध्यात्म को धर्म को केवल रूठियों से जोड़कर कुछ ऐसी गलत मर्यादा और कल्पनाओं में जोड़कर देखा जाने लगा था लेकिन भारतिय दर्शन तो मानव कल्यान की बात करता है जीवन को पुर्णता के साथ होलिस्टिक एप्रोच के साथ होलिस्टिक वे में देखता है आधी संकराचारी जीने समाज को इस सत्य से परिचित कराने का काम किया उन्होंने पवित्र मठों की स्थापना की चार धामों की स्थापना की द्वादर जोतिरंगों का उनर जागृति का काम किया उन्होंने सब कुछ त्याग कर देश समाज और मानवता के लिए जीने वालों की एक ससक्त परंपरा खड़ी की आज उनके अधिश्टान भारत और भारतियता का एक प्रकार से संबल पहचान बने हुए है हमारे लिए धर्म क्या है धर्म और ज्ञान का सब्वंद क्या है और इसलिए तो कहा गया है अठा तो ब्रह्म जिज्घ्यासा in अठातव ब्रह्म जिज्घ्यासा कि इसका मंत्र देने वाली उपनि शदिय परंपरां क्या है तो हमें पल प्रतिपल प्रश्ण करना सिखाती है और तभी तो बालग नची केता यम के तर्वार में जाकर के यम के आँख में आँख मिला करके पूछ देता है यम को पूछ देता है मृत्यु क्या है वताओ प्रश्ण पूछना ज्यान अरजित करना अधातो धर्म जिग्या साथ हमारी इस विदासत को हमारे मठ हजारों सालों से जीवित रखे हुए हैं उसे समर्द्द कर रहे हैं संस्कृत हो संस्कृत भाषा में वैदी गणी जैसे विज्ञान हो इस मठों ने हमारे संक्राचारी की इस परंपरा ने इन समका सवरक्षन कर पीडी दर पीडी मार्ग दिखाने का काम किया है मैं समझता हूं आज के इस दौर में आदी संक्राचारी जी का सिध्धान और ज्यादा प्रासंजगी हो गए हैं साथियों हमारे यहां सदियों से चार धाम यात्रा का महत्व रहा है द्वादस जोति लिंक के दर्शन की सक्ति पिठों के दर्शन की अस्त मिनाईजी के दर्शन की यह सारी यात्रा की प्रम्परा यह तिर्थाटन हमारे यहां जीवन काल का हिस्सा माना गया है यह तिर्थाटन हमारे लिए सरफ सैर सपाटा परियतन बर नहीं है यह भारत को जोडने वाली भारत का साक्षात कराने वाली एक जीवन्त प्रम्परा है हमारे यहां हर किसी कोई है कोई भी वक्ति होगा उसकी इच्छा होती है कि जीवन में कम से कम एक बार चार धाम जरूर हो ले द्वादर जोतिलिंग का दर्शन जरूर कर ले मां गंगा में एक मार रुप की जरूर लगा दे पहले है हम घर में बच्चों को सुरू से ही सिखाते थे परंपरा थी बच्चों को घर में तुझ गाया जाता था सवराश्ट्रे सो मना था चा स्रीशहले मली का जुनरम बच्चपन में से गाय जाता था वादस जोतिलिंग का ये मंत्रा गर बैठे बैठे एक ब्रहत भारत का विशाल भारत का हर दिन यात्रा करा देता था बच्चपन से ही देश के इस अलग-अलग हिस्सों से जुड़ाव एक सहज समस्कार बन जाता था ये आस्था ये विचार पूरब से पस्चिन तक उत्तर से दक्चिन तक भारत की एक जीवित इकाई में बदल देता है राष्ट्री एक्ता की ताकत को बनाने वाला एक भारत स्रेश्ट भारत का भव्य दर्शन सहज जीवन व्यवस्ता का हिस्सा था बाबा के दारनात के दर्शन करके हर स्रद्धालू एक नई उर्जा लेकर जाता है साथियों आदि संक्राचारी की विरासत को इस चिंतन का आज देश अपने लिए एक प्रेणा के रूप में देखता है अब हमारी संस्कृति के हमारी स्विरासत को आस्ता के केंद्रों को इसी गवरव भाव से देखा जा रहा है जैसा देखा जाना चाहिए था आज अयोध्या में भगवान स्री राम का भव्य मंदीर पूरे गवरव के साथ बन रहा है अयोध्या को उसका गवरव सद्यों के बाद वापस मिल रहा है अभी दो दिन पहले अयोध्या में दिपोत्षव का भव्य आउजन और पूरी दुनिया ने उसे देखा है भारत का प्राचिन सांस्कृतिक स्वरूप कैसा रहा होगा आज हम इसकी कल्प ना कर सकते हैं इसी तरह उत्तरप्रदेश में ही कासी का भी कायकल्प हो रहा है विश्वनात धाम का कार्य बहुत तेज गती से अब तो प्रूनता की तरब आगे बढ़ रहा है बनारस में शारनात नद्दिक में कुशिनगर बोध गयां यहां सब जगा पे एक बुद्ध सर्कीट के अंतर राष्टिये परियवेट तरणित को आकर्शित करने के लिए विश्व के बोध्य के भक्तों को आकर्शित करने के लिए एक बहुत तेजी से काम चल रहा है भगवान राम से जुड़े जितने भी तिर्थ स्थान है उनको भी जोड़ करके एक पूरा सर्कीट बनाने का काम भी अचल रहा है मत्रा प्रंदावन में भी विकास के साथ साथ यहां की सुचीता पवितरता को लेकर संतों की ब्राइब अधुनिक्ता के तरब मोड दिया जा रहा है इतना सब आज इसलिए हो रहा है क्योंकि आज का भारत आदी संक्राचेरे जैसे हमारे मनीश्यों के निर्देशों में स्रद्दा रखते हुए उस पर गवरों करते हुए आगे बढ़ रहा है साथियों इस समय हमारा देश आधादी का अमृत महोसव भी मना रहा है देश अपने भविष्चे के लिए अपने पुनर निर्मार के लिए नए संकल्प ले रहा है अमृत महोसव के इस संकल्पों में से आधी संक्राचारे जी को हम एक प्रकार से अपनी बहुत बड़ी प्रेणा के रुप में देख सकते हैं अब देश अपने लिए बड़े लक्षत तयार करता है कठीन समय और सिर्फ समय नहीं समय की सिमा भी हम निधारी करते हैं तो कुछ लोग कहते हैं कि इतने कम समय में यह सब कैसे होगा कभी कभी लोग यह भी कहते हैं यह होगा भी के नहीं होगा और तब मेरे भीतर से एकी आवाज आती है एक सुतीस करोर देश वासों के आवाज मिज़े सुनाई देती हैं और मेरे मुँ से यही निकलता है एकी बात निकलती हैं समय के दायरे में बंद कर भैभीत होना अब भारत को मंजूर नहीं है आप देखिए आदी संकनाचाहर जी को छोटी सी आयो थी छोटी सी आयो थी घर वार परिवार छोड़ दिया सन्यासी बन गए कहां केरल का कालरी और कहां केदार कहां से कहां चल पड़े सन्यासी बने बहुत ही कम आयो में इस पवित्र भूम में उनका शरीर इस धर्ती से बिलीन हो गया अपने इतने कम समय में उन्होंने भारत के भुकल को चैतन ने कर दिया भारत के लिए नया बविश्य गड़ दिया उन्होंने जो उर्जा प्रदिवलित की वो आज भी भारत गतिबान बनाए हुए है आने वाले हजारों साल लग ये गतिबान बनाए रखेगी इसी तरह स्वामी विवेकरंची को देखिए स्वाधिंता संग्राम में अनेक अनेक सेनानियों को देखिए ऐसी कितनी ही महान आत्माएं महान विवूतियां इस धर्ति पर आकर यहां प्रकट हुई जिनोंने समय की सिमाओं का उलंगन कर छोटे से कालखन में कई-कई यूगों को गड़ दिया यह भारत इन महान विवूतियों के प्रेड़ा ओपर चलता है हम सास्वत को एक प्रकार से स्विकार करते हुए हम क्रिया सिल्ता पर विश्वास करने वाले लोग है इसी आप विश्वास को लेकर देश आंच इस अमुरुत काल में आगे बढ़ रहा है और ऐसे समय में मैं देश वासियों से एक और आग्रह करना चाहता हुए स्वाधिन्ता संगराम से जुड़े अईतिहास्तिक स्थानों को देखने के साथ साथ ऐसे पवित्र स्थानों को पगी जादा से जादा जाएं नई पीड़ी को लेकर के जाएं परिचित कराएं मा भारती का साथ शात कार करें हजारों साल की महान परंपरा की चेतना का अनुभूती करें आजादी के अमृत काल में स्वतंत्रता आजादी का ये भी एक महोत्सभ हो सकता है हर हिंदुस्तानी के दिल में हिंदुस्तान के हर कौने-कौने में हर कंकर-कंकर में शंकर का भाव जग सकता है और इसलिए निकल पढ़ने का ये समय है जिन्होंने गुलामी के सैंकडों वर्षों के कालखन में हमारी आस्ता को बांद करके रखा हमारी आस्ता को कभी खरोच जग नहीं आने दी गुलामी के कालखन में ये छोटी सेवा नहीं थी कि आजधी के कालखन में उस महान सेवा को उसको पूझना उस के तरपन करना वहां तप करना साधना करना क्या हिंदुस्तानी का नागरिक का करतप्य नहीं है और इसलिए मैं कहता हूँ एगनागरिक के तोर पर हमें इन पविस्त सानों को भी दर्शन कर लिग लिए जाना चाहिए उन सानों की महिमा को जानना चाहिए साथ क्यों देव भूमी के प्रती असीम सद्धा रखते हुए यहां की असीम संभावना उपर विश्वास करते हुए आज उत्रा घंकी सरकार यहां विकास के महा यग्य से जुड़ी है पूरी ताकत से जुड़ी है चार धाम सडक परी योजना पर तेजी से काम हो रहा है चारो धाम हाइवे से जुड़ रहे हैं बविश में यहां केजार नाजी तक सरद्धालू के वल कार के जरी आ सके इससे जुड़ी प्रक्रिया भी सुरू हो गई है यहां पांस में हो पवित्र हैमकुन साहब जी है हैमकुन साहब जी के दर्शन आसान हो इसके लिए वहां भी रॉप्पे बनाने की दिशा में काम तैयारिया चल रही है इसके अलाबा रिजिकेश और कन प्रया को रेल से भी जोड़ने का प्रयास हो रहा है अभी मुक्हिमंतिजी कहते थे हैं पाड के लोगों को तो रेल देखना भी दुश्कर होता है अब रेल पहुंच रही है दिल्ली देहरादुन हाइवे यह बनने के बाद देहरादुन से दिल्ली आने वालों के लिए समय और कम हो जाने वाला है इस सब कामों को उत्राखन को उत्राखन के परियतन को बहुत बड़ा लाब मिलने वाला है और मेरे शब्द उत्राखन के लोग लिख करके रखें कि जिस तेजगती से इंफ्रस्ट्रक्टर बन रहा है कि पिछले सो साल में जितने यात्री हाए न आने वाले दस साल में उससे भी जादा आने वाले कि आप कल्पना कर सकते हैं यहां की अर्थ वेवस्ता को कितनी बड़ी ताकत मिलने वाली है इकीसवी सताब्दी का है तीसरा दसक यह उत्तरा खंड का दसक है मेरे शब्द लिख के रखिये मैं पवित्र धर्ति पर से बोल रहा हूं हाल के दिनों में हमने सभी ने देखा है कि किस किस तरह चार धाम याता आने वाले सरद्धालों की संख्या लगातार रेकॉर्ड तोड रही है और कुरान न यह कोविड न होता तो न जाने यह संख्या कहां से कहां पहुँच गई होती है उत्राखंड में मुझे यह भी बहुत खुशी हो रही है खास करी मेरी माताएं बहने और पहण में तो माताओं बहनों की ताकत का इक अलग ही सामर्थ होता है जिस प्रकार से उत्राखंड के छोटे छोटे स्थानों पर प्रकृति की गोद में होमस्टे का नेटवर्ग बन रहा है सेंकडो होमस्टे बन रहे हैं माताएं बहने और लोग भी जियात्री आते हैं बेबी होमस्टे को पसंद करने लगे हैं रोजगार भी मिलने वाला है स्वाविमान से जीने का आउसर भी मिलने वाला है यहां की सरकार जिस तरह विकास के कारियों में जुटी है इसका और एक लाग हुआ है यहां बना तो हम हमेशा दुनते थे पहाड का पानी और पहाड की जवानी कभी पहाड के काम आती नहीं मैंने इस बात को बदला है अब पानी भी पहाड को काम आएगा जवानी भी पहाड को काम आएगी पलायन रुकना है एक के बाद एक जो निरने हो रहे हैं पलायन रुकना है मान के चलिए सात्यों मेरे नवजवान दोस्तों यह दसक आपका है उत्तरा खंड का है उज्वल भविश्य का है बाबा के दार के अशिरवाद हमारे साथ है यह देव भूमी मात्र भूमी की रक्षा करने वाले अनेकों वीर बेटे बेटियों की यह जन्मस्थली भी है यहां का कोई घर कोई गांव ऐसा नहीं है जहां पराक्रम की कोई गांथा का परिचय नहीं हो आदेश जिस तरह अपनी सेनाओं का आधुनी करन कर रहा है उन्हें आत्मनिर्भर बना रहा है उससे हमारे वीर सैनिकों की ताकत और बढ़ रही है आज उनकी जरुरत को उनकी अपेक्षाओं को उनके परिवार की आवश्यक्ताओं को बहुत प्रात्विक्ता देख करके काम किया जा रहा है यह हमारे ही सरकार है जिसने वन रैंक वन पेंशन की चार दसक पुरानी मांग को पिछली शताबदी की मांग इस शताबदी में मैंने पूरी की मुझे संतोष हैं मेरे देश की सेना के जबानों के लिए मुझे सेवा करने का मोका मिला इसका लाग तो उत्राखंड के करीब परीब हजारों परिवारों को मिला है साथियों उत्राखंड ने कोरोना के खलाब लड़ाई में जीत तरह का अनुसातन दिखाया वो भी बहुत अभिनंदनी हैं सरानी है बवगोलिक कठिनाईयों को पार कर आज उत्राखंड ने उत्राखंड के लोगों को सत्व प्रतिशत सिंगल डोज का लक्ष हासिल कर लिया है ये उत्राखन को ताकत का दर्शन कराता है उत्राखन के जामर्त को दिखाता है और जो लोग पहड़ों से परिचिय हैं उनको पता है कि ये काम आसान नहीं होता है गंटों गंटों तो पहाड की चोटियों पर जा करके दो या पांच परिवार को वैक्षिनेशन दे करके रात रात चल करके घर पहुँचना होता है कष्ट कितना होता है मैं लाड लगा सकता हूं उसके बाद भी उत्राखन ने काम किया है क्यों उत्राखन के एक एक नागिरित की जिंदगी बचानी है और इसके लिए मुख्यमंत्री जी आपको आपकी टीम को में बढ़ाई देता को आज मुझे भी स्वाथ है कि जितनी उचाईओं पर उत्राखन बसा है जितनी उचाईओं पर उत्राखन बसा है उससे भी जादा उचाईओं को मेरा उत्राखन हासिल करके रहेगा बाबा के दार की भुमी से आप सब के आशिरवाद से देश के कोणे कोणे से संतों के महंतों के रुष्यों के मुन्यों के आचारियों के आशिरवाद के साथ आज इस पवित्र धर्ती से अनेक संकल्पों के साथ हम आगे बढ़ें आज आज इक अम्रुत महोत्सों में देश को नई उचाई पर ले जाने का संकल्प हर कोई करें दिवाली के बाद एक नया उमंग नया प्रकास नहीं बुर्जा हमें नया करने की ताकत दें मैं एक बार फिर भगवान के दारनाथ के चर्णों में आदि संकराचारी जी के चर्णों में प्रणाम करते हुए आप सभी को मैं एक बार फिर दिवाली के इस महा पर्व से लेकर के छड़ पूजाता अनेक परवा रहे हैं अनेक परवों के लिए अनेक अनेक शुब कामनाय देता हूं मेरे साथ प्यार से बोलिए भक्ती से बोलिए जी भर करके बोलिए जैकेदार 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 तन्यवार